पर बढ़ते आगे और अब बात करते हैं राष्ट्रपति चुनाव की। अठारह जुलाई को राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव होना है। आज से इसके लिए नामांकन शुरू हो गए। नामांकन के पहले ही दिन विपक्ष ने ऐसी तस्वीर सामने रखी जो भाजपा को अंदर ही अंदर चुभ गई। mamata banerjee की अगुवाई में देश के सत्रह राजनीतिक दल एक छत के नीचे इकट्ठा हुए। इसमें अखिलेश यादव और जयंत चौधरी भी शामिल थे। सबने मिलकर राष्ट्रपति चुनाव में भाजपा को घेरने की रणनीति बनाई। लेकिन इन विपक्षी दलों के सामने भी चुनौती कम नहीं है, क्योंकि जिस sharad pawar को लेकर सब एक छत के नीचे इकट्ठा हुए, उन्होंने उम्मीदवार बनने से इनकार कर दिया। अब इक्कीस जून को फिर से बैठक होने की संभावना है।
अठारह जुलाई को होने जा रहे राष्ट्रपति चुनाव से करीब महीने भर पहले हुई विपक्षी दलों की ये बैठक पावर बूस्टर डोज की तरह थी, जब सत्रह विपक्षी दलों के नेता लंबे समय बाद एक मुद्दे पर एक साथ बैठे। टी एम सी अध्यक्ष और पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री mamata banerjee ने इस महाबैठक में कुल बाईस विपक्षी नेताओं और गैर भाजपा शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों को शामिल होने का न्योता दिया था। इनमें से कांग्रेस, समाजवादी पार्टी, रालोद और एन सी पी समेत कुल सत्रह दलों के नेता बैठक में पहुंचे।
अच्छी चर्चा हुई है। विपक्ष सब लोग सामूहिक तौर पर एक हैं। देश के अहम चुनाव पे हमने बातचीत चर्चा की और आगे इस बात को बढ़ाएंगे।
जयंत पवार साहब को रिकंसिडर करने को बोला है। जयंत पवार।
हाँ जी।
इस बैठक में विपक्ष की तरफ से एक साझा उम्मीदवार उतारने का फैसला किया गया, लेकिन वो सबका पसंदीदा उम्मीदवार कौन होगा इस पर अभी निर्णय नहीं हो पाया है। दरअसल विपक्षी दलों की कोशिश राष्ट्रपति चुनाव के लिए एन सी पी नेता sharad pawar को उम्मीदवार बनाने के लिए राजी करने की थी, लेकिन उन्होंने इस पर हामी नहीं भरी। अब उम्मीदवार का नाम तय करने के लिए जल्द दोबारा बैठक होगी।
देखिए, आज का मीटिंग में महत्वपूर्ण चीज यही है कि हम लोगों ने हर important political parties they send their representation. I personally, even all the members of the meeting, they unanimously suggested Sharad Pawar's name. If he is agreed, everybody will give him support. And if not, then the name should be come from the political parties. They will consult Sharadji, consult with others, and then it will be decided.
अब अगली बैठक में sharad pawar, मल्लिकार्जुन खड़गे और mamata banerjee मिलकर इस बात की पहल करेंगे कि विपक्ष की तरफ से राष्ट्रपति का साझा उम्मीदवार कौन हो।
देखिए, विपक्ष को ये प्रयास करना ही चाहिए जो mamata banerjee कर रही हैं पर देश भर में विपक्ष जिस तरह से बिखरा हुआ है, उससे इस बात की संभावना या गुंजाइश कम है कि विपक्ष कोई अपना चमत्कार कर पाएगा। फिर भी विपक्ष की एक जिम्मे, नैतिक जिम्मेदारी होती है देश के लिए, समाज के लिए और राजनीति के लिए। तो विपक्ष जो कर रहा है वो कर रहा है, पर मुझे नहीं लगता कि कहीं कोई विपक्ष को सफलता मिलने मिलती दिख रही है, इसलिए कि उनके पास ऐसा कोई कैंडिडेट नहीं अभी सामने आया जिसके जिसके बारे में कहा जा सके कि नहीं, ये एक बेहतर कैंडिडेट है।
राष्ट्रपति चुनाव अठारह जुलाई को होगा और इसके लिए इक्कीस जुलाई को मतों की गिनती होगी। इसलिए अब विपक्षी नेताओं के पास ज्यादा वक्त नहीं। ABP Ganga के लिए दिल्ली से अविनाश तिवारी की रिपोर्ट।
और अब आपको इस चुनाव के हर वोट की कीमत यानी वैल्यू के बारे में बता देते हैं। इसे समझकर आप राष्ट्रपति चुनाव की पक्ष विपक्ष की टक्कर की बिसात को बेहतर ढंग से समझ पाएंगे। राष्ट्रपति चुनाव में वोट का गणित क्या है, जरा इसको समझिए। कुल वोट वैल्यू दस लाख अठहत्तर हजार नौ सौ पंद्रह है। बहुमत के लिए पांच लाख उनतालीस हजार चार सौ अट्ठावन वोट वैल्यू की जरूरत है। एन डी ए के वोट की कीमत पांच लाख छब्बीस हजार नौ सौ छियासठ है। एन डी ए को इस वक्त बारह हजार चार सौ बयानवे अतिरिक्त वोट की जरूरत है। इसके लिए भाजपा की अगुवाई वाले सत्ताधारी गठबंधन ने विपक्षी खेमे के कुछ दलों से भी बातचीत शुरू कर दी है। अब आपको यह भी बता देते हैं कि एन डी ए और यू पी ए के साथ ही अन्य दलों के पास कितनी वोट है, यानी किसके पास कितनी ताकत है, किसके पास कितने वोट वैल्यू, इसे समझिए। राज्यसभा चौहत्तर हजार नौ सौ, लोकसभा दो लाख तैंतीस हजार आठ सौ और विधानसभा दो लाख अठारह हजार दो सौ छियासठ। ये कुल एन डी ए का भी हम आपको आंकड़ा बताते हैं, जो आंकड़ा बैठता है पांच लाख छब्बीस हजार नौ सौ छियासठ। लेकिन इस आंकड़े के इतर करीब करीब बारह हजार वोट वैल्यू यानी वोट और चाहिए होंगे एन डी ए को। किसके पास कितनी वोट वैल्यू है, अब यू पी ए की बात कर लेते हैं। राज्यसभा चालीस हजार छह सौ, लोकसभा सतहत्तर हजार सात सौ, विधानसभा एक लाख पैंतालीस हजार आठ सौ अट्ठावन, कुल दो लाख चौसठ हजार एक सौ अट्ठावन। यानी यू पी ए के पास अगर संख्या बल की बात करें तो कम दिखता है। किसके पास कितनी वोट वैल्यू अन्य की अगर बात करें, देखिए जो ना यू पी ए में है ना एन डी ए में है। राज्यसभा में चौवालीस हजार आठ सौ ऐसे वोट हैं, लोकसभा में छियासठ हजार पांच सौ ऐसे वोट हैं, विधानसभा में एक लाख छिहत्तर हजार चार सौ इक्यानवे ऐसे वोट हैं, यानी कुल दो लाख सत्तासी हजार सात सौ इक्यानवे वोट ऐसे हैं जो ना एन डी ए में है और ना यू पी ए में। अब इसी में से बारह हजार के करीब वोट मैनेज करने हैं एन डी ए को अगर अपना प्रत्याशी जिताना है। राष्ट्रपति चुनाव एन डी ए की बड़ी रणनीति क्या है? देखिए, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने बी जे डी नेता नवीन पटनायक से बातचीत की। राजनाथ सिंह ने राष्ट्रपति चुनाव को लेकर बिहार के सी एम नीतीश कुमार से भी बात की है। mamata banerjee और मल्लिकार्जुन खड़गे को भी राजनाथ सिंह ने फोन किया। दोनों नेताओं ने राजनाथ से कहा पहले उम्मीदवार का नाम बताएं। राजनाथ सिंह ने अखिलेश यादव को भी फोन किया है। यह भी इस वक्त की बड़ी जानकारी मैं आपको दे रहा हूं। और हमारे साथ अनुभव शुक्ला हमारे साथ जुड़े हैं इस वक्त।
लखनऊ से अनुभव, आज दिल्ली में विपक्षी दलों की बैठक हुई और उसके बाद खबर है कि राजनाथ सिंह ने खुद कई विपक्षी नेताओं से बात की है राष्ट्रपति चुनाव को लेकर। अखिलेश यादव को भी राजनाथ सिंह की तरफ से फोन किए जाने की खबर है। क्या ताजा जानकारी अनुभव?
देखिए, बिल्कुल लखनऊ के सांसद हैं, रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह और बीजेपी के वरिष्ठ नेता हैं। उन्हें ही जिम्मेदारी सौंपी है पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कि राष्ट्रपति चुनाव के लिए वो सबको सबसे बात करें और कहीं ना कहीं एक कंसेंसस बनाएं कि कोई ऐसा उम्मीदवार है जिसको सब सपोर्ट करें। इसीलिए आज राजनाथ सिंह ने, आपने जैसा कहा कि नवीन पटनायक उनको भी फ़ोन किया, इसके अलावा मल्लिकार्जुन खड़गे को भी उन्होंने फ़ोन किया और अखिलेश यादव को भी फ़ोन उन्होंने किया है। अखिलेश यादव फिलहाल दिल्ली में ही हैं, बताया जा रहा है कि अभी वहीं पर हैं वो। और जिस तरीके से जो आपने वोट वैल्यू, वोट वेटेज की बात बताई, तो अगर बात करें दस लाख उन्यासी हज़ार के आसपास जो कुल वोट वेटेज है, उसमें यूपी का पंद्रह फीसदी है, यानी एक लाख इकसठ हजार वोट वेटेज तो उत्तर प्रदेश से ही होता है। और उसमें भी अगर हम बात कर लें जो बीजेपी का वोट वेटेज है, खासतौर से आप ये देखिए क्योंकि यूपी सबसे बड़ा राज्य है, सबसे ज़्यादा विधायकों की संख्या यहाँ चार सौ तीन है, तो यहाँ एक विधायक के वोट की वैल्यू पूरे देश में सबसे ज़्यादा है, दो सौ आठ वो आती है। इतना किसी भी राज्य में किसी भी पार्टी के विधायक के वोट की वैल्यू नहीं है जितना उत्तर प्रदेश में है। अब बीजेपी को कैसे फायदा उत्तर प्रदेश में हो रहा है, दो सौ पचपन तो उनके अपने विधायक हैं, इसके अलावा उनके अट्ठारह जो और उनके जो सहयोगी हैं तो उनके पास अट्ठारह विधायक हैं, तो वो कुल पहुंच जाता है दो सौ तिहत्तर।
जी
और इसी तरीके से आप लोकसभा के सांसदों को देखिए, उत्तर प्रदेश में लोकसभा के जो सांसद हैं उनके वोट की वैल्यू सात सौ है, सात सौ। बीजेपी के अपने तिरसठ सांसद हैं लोकसभा के, दो उनके सहयोगी के हैं, इसको अगर हम जोड़ें तो इसका वोट वेटेज बहुत ज़्यादा हो जाता है। और राज्यसभा की इकतीस सीटें हैं उत्तर प्रदेश में, उनका भी सात सौ वोट वेटेज है, तो अगर उनको भी हम जोड़ते हैं तो वो वैल्यू तकरीबन अट्ठावन हजार के आसपास आती है।
बिल्कुल अनुभव, तो बिल्कुल, और अनुभव कुल मिलाकर कुल मिलाकर यह भी जी कुल मिलाकर अनुभव यह भी कहा जाए कि राजनाथ सिंह का फोन करना एक ये रणनीति भी है कि सर्वसम्मति बनाने की कोशिश भी भारतीय जनता पार्टी कर रही है, एन डी ए कर रहा है कि अगर ये मुहिम कहीं सिरे चढ़ जाए।
और समाजवादी पार्टी को अगर हम जब जोड़ते हैं तो वो छब्बीस हजार के आसपास बैठती है।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया अनुभव इस पूरी जानकारी के लिए।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।